नमस्कार आप देख रहे हैं इस पीडियूज लाइफ 24 तमाम खबरों के साथ मैं कल्यानी हाजिर हूँ देखते हैं आज की ताजा खबरे प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फरेंस के जरिये छे राजों के 763 गाओं में स्वामित्पो योजना के अंतरगत प्रॉपर्डी कार्ड के वितन का शुभार अंब किया कॉमरेस के पुर्वा द्यक्ष राहूल गांदी ने हातरस की घड़ना को लेकर एक बार फिर सियम योगी आधिति नाथ पर हमला बोला है राहूल गांदी ने ट्वीट कर कहा है कि कुछ लोग दलित, मुस्लिम और अधिवासी को इंसान नहीं समझते उत्तरी काश्मिल के सिमावर्ती जिले कुपवडा में एक बार फिर सेना ने पाकिस्तान द्वारा अन्य अंतरन रेखा पर हातियारों की बड़ी दसकरी को नाकाम कर दिया राजबे पिछले 24 गंटों के दौरान नए मामलों की तुला में स्वस्त हुए लोगों की संख्या में रुद्धी दल्च की गई जिसके कारण सक्री मामलों में कमी आई है हारवर्ड बिजने स्कूल के नए डिन के रूप में श्रीकांत एम दातर की नियुक्ति की खाबर ने मुंबई, अहमदाबाद, बैंगलोर, नई दिल्ली समय देश के कई हिस्सों में रहने वाले उनके दोस्तों और सहकर्मियों को रुमांचिक कर दिया है करनाटक में एक दिन में एक लग से जादा लोगों की कोर्णा जाज की गई जिन में से दस हजार से जादा लोग संक्रमित पाए गए है बैंगलोर में एक दिन पहले संक्रमितों की संक्या पांच हजार से जादा हो गई है एयर मार्शल आरडी माथूर ने गुरुवार को वार्दिय वायुसेना के प्रशिक्षन कमान के एयर ओफिसर कमांडिंग इंग चीफ के तौर पर कार्यभार संभाला उन्होंने एयर मार्शल एस गुटोला के स्थान पर यह जिमेदारी संभाली है जम्मू एवं काश्मीर में शुक्रवार को कोरोणा वायरिस जांच रिपोर्ट में 636 नए लोग पॉज़चू पाए गए जिससे केंदुशासित प्रदेश में मामलों की संख्या बढ़कर 82 हज़र से जादा हो गई है उत्रप्रदेश के स्कूल 19 अक्टूबर से सभी बोर्ट के कक्षा 9 से 12 तक के छात्रों के लिए फिर से खुलने जा रहे है पत्रकार कमा शुक्ला और सतिश्यादो मार्पिट मामले की जांच S.I.T. करेगी वही कामकेर KTI को भी पच से हटा दिया गया है मार्पिट मामले जांच रिपोर्ट सरकार को सोपे जाने के कुछ गंटे बाद ही ये बड़ा एक्षन हुआ है आज की ताजा खबरों में बस इतना ही देखते रहे Speed News Life 24 शुक्रिया वो मुझे अपना स्टेटिस बता करना है HIV स्टेटिस अपना स्टेटिस जानने के लिए करीब के सरकारी अस्पताल के जांच के इंद्र में अपना HIV टेस्ट करवाईए ये जांच और सला मुफ्त और गोपनिया है